कोर्वा के पाली में महा शिवरात्री के अफसर पर आयो जीत पाली महोत्सव के समापन समारोह में मुख्यवंत्री भुपेश बगेल भिलाई से सीधे विडियो कॉंफरेंसिंग के माध्यम से जुड़े मंच में 36 गड़ विधानसभा के अध्यक्ष डॉक्टर चरंदास महनतो और स्कूल सिक्षा मंत्री वच्जुली की प्रभारी मंत्री डॉक्टर प्रेम साय सेहटे काम मौजुद रहे इस ओफसर पर मुख्यमंत्री भुपेश बगेल ने कहा कि राजी में पुरा तात्विक महत्व की जगहों और परेटा निस्थालों पर सुविधाओं का जितना विकास होगा उतने ही रोजगार के नए ओफसर बनेंगी देश और दुनिया के लोग हमारी संस्कृती के साथ साथ 36 गड़ की छमताओं के बारे में भी जान सकींगे इससे राजी को एक नई पहचान मिलेगी मुख्यमंत्री ने कहा कि आज पाली महत्सव ना सिर्फ कोर्बा की बलकि 36 गड़ की भी पहचान बन चुकी है इस महत्सव की प्रसिद्धी और बढ़े इसे और भी व्रहद इस्तर पर आयोजित किया जाए इस दिशामेल सरकार लगतार काम कर रही है पाली महत्सव के माध्यम से कोर्बा जीले के पुरातत्व बहां की प्राकृतिक सुन्दरता और सुन्दर्प संस्पृति के बारे में देश दुनिया की लोगों को जानकारी मिलती है मुख्यमंत्री ने पाली वासियों को महाशिवरात्री के अफसर पर सौगार देते हुए पाली के बस स्टेंड को हाइटेक बनाने की घोशना की बस स्टेंड के हाई टेक बन जाने से पाली तक आवगमन की सुविधाओं का विस्तार होगा और दूसरे लोगों के साथ साथ इस छेत्र में परियत्रकों का आना जाना भी बढ़ेगा बतार काम कर रहे हैं कोर्बा जिले की बुका जला से सतरेंगा पांगोबान और पाली सहीद वहों से ऐसी जगह हैं जो परियत्रकों को आगासित करते हैं इस सभी जगहों पर परियत्रकों पिक्सित की जा रही है पॉर्बा जिले के सांसाइक्ट पुलिष के जत्तिज़ण में ने परियत्रकों चिद्रकों करने उसका विकास किया जा रहा है प्राम वन्दमन पक्त परियत्रक परियत्रकों ऐसी एक प्रियोजना है मिडियापूर सपोर्ट के लिए मनरंच साहो के साथ संतोष अगरवाल की रिपोर्ट